दो दिन पहले मैंने आप सबको Kamaru Usman के ऊपर वीडियो बना के ये बताया था कि Kamaru Usman का क्या फ्यूचर होने वाला है और उस वीडियो में मैंने आप सबको इन्फॉर्म करा था कि Kamaru Usman ने एक इंटरव्यू में बोला है कि वो अपकमिंग कंटेंडर से फाइट करने वाले हैं। UFC के Welterweight division में जो कंटेंडर कोई होगा जिससे उनकी फाइट हो सकती है। और आज यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है कि Kamaru Usman को यहाँ पर Khamzat chimaev के अगेंस्ट डाला जा सकता है और Usman ने यहाँ पर डिमांड करी है Khamzat chimaev से एक मैच के लिए। मैंने आप सबको सबसे पहले ये इन्फॉर्मेशन दी थी कि Kamaru Usman किसी वेल्टरवेट कंटेंडर के अगेंस्ट जा सकता है। आज इसके ऊपर एक कंफर्मेशन में निकल के आ गई है कि कुछ ना कुछ वर्किंग चल रहा है, कुछ ना कुछ चीज़ें चल रही हैं UFC के अंदर ही इंटरनल डिपार्टमेंट में, और Kamaru Usman ने भी सामने से आके इसको कंफर्म कर दिया है। तो इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि क्या ये पॉसिबल मैचअप हो सकता है और होगा भी तो कौन से वेट डिवीजन में होगा, कब हो सकता है, कब हमको ये देखने को मिलेगा। लेकिन भाई उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। 3000 सब्सक्राइबर्स का हमारा गोल स्टार्ट हो चुका है, जो कि हम ट्राई करेंगे मई के महीने में ही खत्म करने का। तो देखिए चीजें यहाँ पर एक्चुअली स्टार्ट कहाँ से हुई, ये Khamzat chimaev versus Kamaru Usman की बात है। ऐसे तो Kamaru Usman को काफी बार चैलेंज कर रखा था Khamzat chimaev ने जब वो चैंपियन थे, लेकिन जब चैंपियन था Kamaru Usman तब वो Khamzat chimaev से फाइट करने के लिए मोस्ट प्रॉब्ली यही बोल देता था कि Khamzat chimaev को कुछ और विक्ट्रीज चाहिए होंगी तब उनकी फाइट होगी। और ओरिजिनली अगर आपको मैं एक्सप्लेन करूँ, जो टाइमलाइन था UFC की, जो प्लानिंग थी, वो यही प्लानिंग चल रही थी कि Kamaru Usman चैंपियन रहेगा और जब गिलबर्ट बर्न्स को Khamzat chimaev जब हरा देगा तो फिर वो Kamaru Usman versus Khamzat chimaev की एक फाइट होगी टाइटल के लिए। प्लानिंग तो ऐसी ही थी UFC की, बट हम सबको पता है कि गिलबर्ट बर्न्स वाली फाइट भी बहुत क्लोज हो गई Khamzat chimaev की, और Kamaru Usman अपना टाइटल भी हार गया Leon Edwards के अगेंस्ट UFC 278 में। तो वहां से टाइमलाइन बहुत ज़्यादा बिगड़ गई। लेकिन अब यहाँ पर वापस से बातें उठने लग गई है Kamaru Usman versus Khamzat chimaev की, क्योंकि देखिए दोनों का कैरियर एक तरीके से इस पॉइंट पर आ चुका है। Khamzat chimaev का तो कैरियर अभी स्टार्ट हुआ है, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा फंबल कर रही है UFC, उसकी हाइप ट्रेन को और उसकी जो पूरी पॉपुलैरिटी उसको वेस्ट कर रही है। डेफिनेटली कोई कहाँ पे वो फाइट करेगा, Khamzat chimaev कौन से डिवीजन में फाइट करेगा, कौन सा अपोनेंट होगा, ये सब अभी पूरी तरह से श्योर नहीं है। और साथ ही साथ यहाँ पर Kamaru Usman का ये है कि ऑलरेडी उन्होंने दो बार टाइटल के लिए कंटेंड कर लिया, एक उनको रीमैच भी मिल गया, तो अब उनके साथ क्या करा जाए। तो यहाँ पर एक बहुत ही डेफिनेटली एक मैचअप की गुंजाइश तो है, पॉसिबिलिटीज़ तो है। और यहाँ पर ये चीज़ें स्टार्ट एक्चुअली कहाँ से हुई, वहाँ पर Kamaru Usman ने स्नैपचैट पर एक बंदे ने उनसे पूछा कि क्या Kamaru Usman versus Borz Chimaev का फाइट हो सकता है, तो उन्होंने वो बोला कि डेफिनेटली वो ये फाइट करना चाहते हैं। Khamzat chimaev ने भी रिप्लाई कर दिया है ये CALLOUT का जो Kamaru Usman ने Khamzat chimaev को करा है। Chimaev ने यहाँ पर उस पोस्ट के कमेंट में ही लिखा सून जाके, तो आप देख सकते हो उनका कमेंट से यहाँ से वो यही कहना चाह रही है कि जल्दी ही उनकी फाइट होगी Kamaru Usman से और Khamzat chimaev versus Usman का ये मैचअप हमको देखने को मिलेगा। बट क्या रियलिटीज़ में ऐसी पॉसिबिलिटीज़ है, रियलिटी में ऐसा फाइट हो सकता है? मेरे हिसाब से तो यहाँ पे पॉसिबिलिटीज़ है, क्योंकि Khamzat chimaev का हम सबका न्यूज़ आ रहा था, मैंने भी आप सबको इन्फॉर्म करा था कि वो अब मिडिल वेट डिवीजन में चला गया। UFC उसको मिडिल वेट डिवीजन में Khamzat chimaev को भेज रही है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और नोटिस करने वाली होगी कि अगर आप वेल्टर वेट की रैंकिंग्स चेक करोगे UFC की साइट पर जाके, तो वहाँ पर अभी भी वेल्टर वेट डिवीजन में ही दिखा रहा है Khamzat chimaev को, उनकी जो रैंकिंग है वो वेल्टर वेट डिवीजन में ही है। तो अगर यहाँ पर पूरी तरीके से वेल्टर वेट को छोड़ दिया है Khamzat chimaev ने, तो डेफिनेटली ये रैंकिंग्स नीचे जाती, Khamzat chimaev अपनी रैंकिंग से स्लिप होते, लेकिन UFC ने अभी तक रैंकिंग से उनको नीचे नहीं करा है। तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें भी नोटिस करने वाली होगी कि ओपन एंडेड रख रही है Khamzat chimaev को कैरियर को, कहीं ना कहीं ये पूरी तरह से प्लेज नहीं कर रही है कि मिडिल वेट डिवीजन में ही अब वो फाइट करेगा, लेकिन वेल्टर वेट डिवीजन वाला जो पाथ है उसको भी ओपन रखना चाह रही है UFC यहाँ पर, क्योंकि वेल्टर वेट डिवीजन में भी बहुत सारे ऐसे मैचअप्स है जो कि Khamzat chimaev के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल भी है और बहुत ही एक्साइटिंग फाइट्स भी बन सकती है। और रही बात देखिए टाइटल शॉट के हाथ पे, तो वेल्टर वेट डिवीजन में ऑलरेडी टाइटल शॉट के लिए मारामारी चल रही है। अभी गिलबर्ट बर्न्स और बिलाल मोहम्मद की फाइट होने वाली है, वहाँ पर कहा जा रहा है कि जो उस फाइट को जीतेगा मोस्ट प्रॉब्ली वो नंबर वन कंटेंडर बन जाएगा। बट मेरे को यहाँ पर लग रहा है कि अगर ये Kamaru Usman और Khamzat chimaev की ये फाइट एक्सेप्ट हो जाती है और ये बन जाती है फाइट, तो मोस्ट प्रॉब्ली इन दोनों के विनर को दिया जाएगा यहाँ पे टाइटल शॉट। मुझे तो ऐसा ही लगता है, क्योंकि UFC हमेशा Khamzat के ऊपर बिलाल को टाइटल शॉट नहीं देगी अगर ये फाइट इसको जीतता है। तो ये सारी चीज़ें तो खैर फ्यूचर की बात है कि कैसे कैसे ये फाइट प्ले आउट करती है और ये फाइट बनती भी है कि नहीं। और अगर आप सबको चाहिए कि मैं इस फाइट का एनालिसिस करूं कि कौन कैसे किसके ऊपर भारी पड़ सकता है, किसकी रेसलिंग ज़्यादा तगड़ी है, Khamzat chimaev की या Kamaru Usman की, पूरा ब्रेकडाउन करूं इस फाइट को, तो आप सब मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि इसका ब्रेकडाउन, इसका एनालिसिस करना है कि नहीं एक पोटेंशियल फाइट Khamzat chimaev और Kamaru Usman के बीच की। बाकी आप सबका जो भी ओपिनियन होगा इस मैटर के ऊपर आप सब मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। और भी कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन होगी आप सबके पास तो वो भी मेरे साथ जरूर बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में। मैं आप सबके सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ और मुझे कमेंट्स पढ़ना बहुत ज़्यादा पसंद है। के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा भाइयों, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर दीजिएगा। रोड टू 3000 सब्सक्राइबर स्टार्ट हो चुका है। टिल then मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.